हाँ तो फ्रेंड्स मैं आज आपके लिए लेकर आ गया हूँ बहुत इंट्रेस्टिंग फैक्ट जिनको जानकर आपको प्रिसन नता तो होगी मतलब मनोरंजन तो होगा और इंट्रेस्ट भी बहुत आएगा नोलेज बढ़ेगा तो मैं आपका टाइम वेस्ट बिल्कुल नह नहीं करना चाहता है इसलिए बिन टाइम वेस्टिक की में वीडियो को शुरू कर देता हूं फैक्ट नंबर पंद्रा वारत में किसी और जानवर के वज़ाए सबसे ज़्यादा भेंसे लगवक दस करोड फैक्ट नंबर चौदा इंसान के 32 लेकिन भालू जो होते हैं ना प्रेयर उनके होते 42 दांथ कि नंबर 13 बिच्छू छे दिन तक सांस रोक सकते हैं फैक्ट नंबर 12 नर समुदरी घोडा घोड़े से मैं बता दू कि जो ये वाला घोड़ा नहीं हो उर्स वाला घोड़ा ने नर समुदरी घोड़ा मतलब समुद्र में जो रहता है पहले तो नर्ज समुद्री घोड़ा जो होता है वो प्रेगनेंट हो सकता है और बच्चे को जन्म भी दे सकता है फेक्ट नमबर ग्यारा जिराप की जीव इतनी लंबी होती है न कि वो इससे अपना कान भी साप कर सकता है फेक्ट नमबर दस याने कि टेन चूहा बिना पानी के उट से भी जादर समय तक रह सकता है फेक्ट नमबर नाइन चमगादार के पेरों की हड़ी इतनी पतली होती है कि चल नहीं सकते है इसलिए तो यह रात भर उड़ते रहते हैं और दिन भर लटके रहते हैं आपने देखा ही होगा प्रिक्त नमबर एट गाय को तभी अपने आते हैं जब यहां लेटकर आध सुती हैं भी सेक्ष खड़े कर भी सुती है बड़ उस समय नहीं टेकिन जब लेटकर आते हैं इनको सपने number seven Sunday का जो तेल होता है पहले ये मेरे अंदर भी एक मित थी कि जो सांडे का तेल होता है वो सांड से निकला जाता होगा वड़ ऐसा नहीं है इसक्रेशन पर आफ पहले पोटू देख लो कि ये होता है सांडा नाम का जीव अब इसके अंदर से निकला जाता है तेल वो भी सांडे का जो की एक छिपकली के जैसा दिखाय देता है एक तितली की बारह हजार आके होती है एक प्रेक्ट नमबर फाइब सांड कलर ब्लाइंड होते हैं सांड जो आपने देखे होंगे ना सांड यानिकी बेल वो कलर का दिखाय देता है इसलिए ने वो खेल के दुरान दिखाय जाने वाला लाल रंग का कपड़ा भी नहीं देखता है फिक्ट नमबर फॉर मेंड़क बिना पलक जपके कुछ भी निगल नहीं जकते हैं आपने देखा ही होगा कि कुछ निगलते टाइम अकसर ये पलकों को ज क dei दूर का दहीर नहीं जमता है अथे आपको की सुनाए नहीं दिए होगा कि उट नी जेसे कि मेल फिमेल होते ना तो यने मिल और उट यन Bennett तो उसी प्रकार मुछ नी मिजु होता इसको जो हटा है उसका दूद होता उसका दहीर महीं resident attack व स्कूल को जो मैं देखा होगा ना वो जो अपने पास चांदा रहता था उसके एंगल के हिसाब से देख लो कि जीरो से लेकर 360 मतलब इस एंगल तक वो देख सकती हैं तो यह थे आज के कुछ इंट्रेस्टिंग फेक्ट मुझे पता है कि इनको सुनकर आपको बहुती मज़ा आया होगा मनोरंजन तो हुआ ही होगा क्योंकि आप इंटेलिजेंट हो जो इस वीडियो को देखकर आप अपना मनोरंजन तो करी रहे हो साथ मैं नोलेज भी प्राप्ति कर रहा हूं तो थें लिंग्स एंड वीडियो को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आने वाला हर नोटिफिकेशन एंड वीडियो आप तक जरूर कहांचें